आ गया फाइनल रिव्यू। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Madiha और मेरे चैनल का नाम है स्टे विद Madiha. तो जी फाइनल रिव्यू आ गया है skin deep का। विदाउट स्किप आपने देखना है इस वीडियो को, क्योंकि मैं एक एक चीज़ आप लोगों को बताने वाली हूँ। गौर से सुनेंगे समझेंगे तो समझ में आएगा। सबसे पहले जब डब्बा खोला तो खोलते ही ये देखिए आप ज़रा, डब्बा जो अंदर है खुला पड़ा है। जो वो छोटी सी डिब्बी निकली ना उसका डब्बा भी खुला पड़ा। इतना भी टाइम नहीं था कि पैसे दे के कोई चीज़ मंगा रहा है तो बंदा उसकी बॉक्स तो बंद करके दे दे। सबसे पहला दिल वो ख़राब हुआ, दूसरा ये इस डिब्बी को देख के दिल ख़राब हुआ कि इतने ज़्यादा पैसे ले लिए और इतनी छोटी सी, तो यहाँ तो मेरा दिल बिल्कुल ही ख़राब हो गया। मैं दिल चला उसको उठा के बाहर फेंक दूँ, लेकिन मैंने बाहर नहीं फेंका, इसको डब्बे में ही फेंक दिया कि क्योंकि मुझे इसका जो है अभी रिव्यू करना था आप लोगों के साथ। दो जगह दिल ही ख़राब हो गया, कहते हैं ना first impression is the last impression. दो जगह दिल बिल्कुल ख़राब हो गया मेरा। इंपोर्टेड प्रोडक्ट भी नहीं है कि चलो जी बाहर से आ रहा है, शिपमेंट लग रही है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है तो चलो छोटी सी डिब्बी दे दी। पाकिस्तानी मैन्युफैक्चर है, उसमें भी इतना पैसा लेके छोटी सी डिब्बी दी। जितना प्रमोशन आप कर रहे हो, जितना स्पॉन्सर वीडियोस कर रहे हो, उतना पैसा आप अपने प्रोडक्ट पे लगा देते। काश ये बात समझ आ जाए। खैर ये आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कैसा है। छोटी सी डिब्बी में छोटी सी क्रीम, थोड़ी सी क्वांटिटी के साथ, बातें बड़ी बड़ी। ये लोग समझ रहे होंगे छोटी डिब्बी बड़ा धमाका, लेकिन मैं ऑनेस्ट रिव्यू हमेशा करती हूँ आप लोगों के साथ, तो ये रिव्यू भी ऑनेस्ट ही होने वाला है आप लोगों के साथ। और ये इतनी सी क्वांटिटी जिसको देख देख के मेरा दिल बैठा जा रहा था कि इतने पैसे दे के मैंने इतनी छोटी सी डिब्बी मुझे मतलब मिलनी थी। अगर मुझे पता होता कि इसकी क्वांटिटी इतनी सी है ना, ज़रा भी अंदाज़ा होता तो मैं इस क्रीम को कभी भी नहीं मंगाती। खैर यहाँ हम बात कर लेते हैं सबसे पहले ड्रीम ग्लेस की। तो ये है milk toner, peptide milk toner, जो कि लिखा आपके रिड्यूस करेगा पोर्स को, आपकी स्किन को जो है सॉफ्ट प्लम बनाएगा, पोर्स को मिनिमाइज़ करेगा और डेली जो है इसमें ग्लो आएगा। इसका नाम है ड्रीम ग्लेज। तो यहाँ सबसे पहले हम इसका मतलब ही समझ लेते हैं कि ग्लेज का मतलब क्या होता है। जब हमें मतलब ही नहीं समझ आएगा तो प्रोडक्ट यूज़ करने का भी समझ नहीं आएगा। तो देखिए उन्होंने जो जो लिखा है ना, क्लेम जो कर रहा है वो तीन चार चीज़ें क्लेम कर रहा है जो उन्होंने ऊपर लिखी है कि आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करेगा, डेली ग्लो देगा, स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ बनाएगा। और यह है ड्रीम ग्लेज। पोर्स की बात अगर करें तो पोर्स तो इसने बिल्कुल ही मिनिमाइज़ नहीं करे, एक हफ्ता यूज़ के बाद ही पोर्स मिनिमाइज़ नहीं किए। दूसरा ये कि ग्लेज के मायने क्या है मैं वो भी आपको बताती हूँ। और ये जो है dream cream, छोटी सी डिब्बी, ये कह रहे हैं, ये भी बड़ी बड़ी बातें कर रही है कि इंस्टेंट स्किन रिवाइवर, मतलब कि बस एक रात में तो ऐसा लगेगा आपका बुटक्स हो जाएगा। जो स्पॉन्सर वीडियो है, जो प्रमोशन वीडियोस उसमें तो इस तरह से गा रही हैं कि मुझे भी ऐसा लगा कि मैं रात में लगाऊंगी और सुबह में इतनी चिकनी सी हो जाऊंगी ना, चिकनी सी हो जाऊंगी <laughs> मतलब कि मेरी स्किन इतनी टाइटन अप हो जाएगी कि मैं सोलह सत्रह साल की बच्ची बन जाऊंगी। इतनी तारीफ़ें सुन के तो मुझे ऐसा ही लग रहा था। तो खैर चलें यहाँ पे बात कर लेते हैं हम टोनर की। इस टोनर का नाम है ग्लेज़। तो देखें ग्लेज़ के क्या मायने होते हैं। तो देखें ग्लेज़ जिस इस पे लिखा होता है ना, तो ग्लेज़ के मीनिंग्स होते हैं ultra hydrated, plump and dewy Skin looking fresh and youthful all day long, ये इसके मीनिंग्स होते हैं। मतलब कि जो इस चीज़ पे लिखा है ना ग्लेज है, तो आपकी स्किन को डूई बनाएगी, ग्लोई बनाएगी, सिल्की टाइप की बनाएगी और अल्ट्रा हाइड्रेटेड और प्लम्पी कर देगी आपकी स्किन को, और साथ साथ में फ्रेश और यूथफुल लगेगी। तो देखें ये कुछ बातें इसकी ठीक हैं, जैसे कि लिखा है ना कि आपकी स्किन को सिल्की सॉफ्ट प्लम्पी बनाएगी, डूई बनाएगी, क्योंकि ग्लेज के मीनिंग्स ही यही होते हैं। लेकिन जहाँ ये कह रहे हैं ना कि यूथफुल और ब्राइटन अप मतलब स्किन लगेगी आपकी एकदम, तो ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं। इन्होंने इस टोनर को ग्लेज बनाने के लिए इतना ज़्यादा इंग्रेडिएंट इसके अंदर ऐड कर दिए, इसको इतना हैवी ग्लेज बना दिया है कि ये आपकी स्किन को सॉफ्ट प्लम्प हाइड्रेटेड तो कर रहा है, लेकिन उसके साथ साथ ये आपकी स्किन को डल कर देता है। मतलब एक तो गर्मी में वैसे आपकी स्किन डल होती है और इसको लगाने के बाद ये इतना हैवी हो जाता है आपकी स्किन के ऊपर कि आपकी स्किन को जो है ना बहुत ज़्यादा डल करता है। देखिए मैं अपनी बात करूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरी स्किन बहुत ज़्यादा माशाल्लाह से ग्लोई डूई और ब्राइटन अप है। मेरी स्किन कभी भी गर्मियों में भी डल नहीं लगती है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। और डबल लेयर लेयरिंग कर रही हूँ उसके अंदर, मैंने भी डबल लेयरिंग कर ली यहाँ पर। अब मैं आपको बताती हूँ, अभी आपको ऐसा लग रहा होगा वाओ कितनी ब्राइटन अप स्किन है ना, कितनी अच्छी लग रही है। तो देखें इसको लगाने के बाद स्किन इतनी ज़्यादा ब्लैक लग रही है मेरी, इतनी ज़्यादा डल लग रही है, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया इसको ग्लेज़ बनाने के चक्कर में इन्होंने इसको इतना हैवी कर दिया है ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। मैं अभी आपको डेमो भी दूंगी जो असल में आपकी स्किन को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज और प्लम्पी और साथ में ब्राइटन अप करते हैं ना, वो कौन से प्रोडक्ट होते हैं जो कि बिल्कुल तारीफ़ के मोहताज नहीं होते। वो प्रोडक्ट भी मैं आपको उसमें अप्लाई करके दिखाऊंगी। एक साइड पे वो प्रोडक्ट अप्लाई करूंगी जो कि मेरा मोस्ट फेवरेट है, और एक साइड साइड पे मैं यही आपको चीज़ें जो है ना अप्लाई करके दिखाऊंगी। तो चलें ये ये सब चीज़ें तो आपने देखी हुई हैं, मैं एक दफ़ा ये भी दिखा दूँ क्योंकि मैं क्रीम भी लगा रही हूँ। उस क्रीम के बारे में बताऊँगी कि ये क्रीम कैसी है। यहाँ पे इसकी एप्लीकेशन देख लें आप लोग। क्रीम का टेक्सचर जो है ये भी इसी तरीके का है कि आपको जो है ना फेस पे लगाने के बाद आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो जाती है, और जब ये दोनों ही चीज़ें अगर आप साथ लगा लेते हो तो स्किन तो ऐसा लगता है इतनी ज़्यादा हैवी हो गई है। सिर्फ आप ग्लेज टोनर लगाते हो ना तब भी आपकी स्किन बहुत ज़्यादा हैवी लगती है। तो ऑयली स्किन वालों के लिए तो मैं बिग नो कहूँगी, ऑयली स्किन वाले इसको प्लीज़ ना लगाएं, ब्रेकआउट स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलें अब मैं दिखाती हूँ डेमो आपको कि जो प्रोडक्ट्स तारीफ़ के मोहताज नहीं होते ना वो कैसे होते हैं। तो चलें यहाँ पर देखें, मैं एक बार फिर से मैं रेगुलरली यूज़ कर रही थी, तो कुछ टाइम जब मैं यूज़ कर रही थी तो आ, मैंने कुछ क्लिप्स ऐड कर लिए हैं इसके अंदर। यहाँ पे मैं वही उनका टोनर ग्लेज अप्लाई कर रही हूँ। अभी आप मेरी स्किन देखिए। अब मैं इसको लगाऊंगी एक साइड पर, ठीक है। एक साइड पे लगा के आपको भी लगेगा वाह कितनी ज़्यादा स्किन डूई लग रही है, सॉफ्ट लग रही है, प्लम्पी लग रही है, कितनी ब्राइटन अप। जहाँ पे ये लोग कह रहे हैं ना कि यूथफुल लगेगी आपकी स्किन, एकदम डलनेस जो है वो ख़त्म हो जाएगी, बिल्कुल गलत है। इसको लगाने के बाद आपकी स्किन इतनी ज़्यादा हैवी हो जाएगी ना कि जैसे कि मैंने अपना आपको बताया कि मेरी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा माशाल्लाह माशाल्लाह ब्राइटन अप लगती है, कितनी भी गर्मी हो, बल्कि जितनी स्वेटिंग मुझे होती है, जितनी शदीद गर्मी होती है ना, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी स्किन उतनी ही ग्लो करती है, उतनी ही ज़्यादा ब्राइटन अप लगती है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इसको लगाने के बाद इतनी डल के मेरे घर वाले मुझे कह रहे क्या लगाया फेस पे, इतनी काली क्यों लग रही हो। अच्छा जी, अब देखें एक साइड पे मैंने इनका टोनर लगाया, अब एक साइड पे मैंने ये दूसरी प्रोडक्ट लगाई है जो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, ना ये पैसे दे के वीडियोस बनवाते हैं, ना ये स्पॉन्सर वीडियोस करते हैं। फिर कहा जाता है कि यार हमारे प्रोडक्ट चलते ही नहीं हैं। ये देखिए आप, अब स्किन मुंह से बोल रही है या नहीं बोल रही है, कितनी ज़्यादा ब्राइटन अप हो गई और यकीन करें स्किन इतनी ज़्यादा हल्की फुल्की फील कर रही है, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है ना ये आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाएगा, स्मूथ बनाएगा, सपल बनाएगा, साथ ही साथ आपकी स्किन को एकदम ब्राइटन अप कर देता है, यूथफुल ग्लो जो करता है, और स्किन बिल्कुल भी हैवी नहीं लगती है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं लगती है। मैं डेमो दे रही हूँ इसीलिए कि आपको साफ वाज़ेह नज़र आ जाए खुद ही। ये देख सकते हैं आप कितनी प्यारी लग रही है वो, जहाँ पे मैंने दूसरा वाला प्रोडक्ट लगाया। मैं आपको दिखाती हूँ कौन सा प्रोडक्ट लगाया है। स्पॉन्सर वीडियो नहीं है ये, उसके यहाँ से जो उस प्रोडक्ट की स्पॉन्सर वीडियोस नहीं, नहीं मैं स्पॉन्सर वीडियोस नहीं करती हूँ। दूसरा जो है वो है यूजा नियासिन कोरियन प्रोडक्ट है वो, और ये ये जगह जो आप देख सकते हैं, खुद ही अंदाज़ा लगा लीजिए। उसके अलावा सॉफ्टनेस की अगर मैं बात करूँ तो मैं अभी आपको वो भी डेमो दूंगी। दोनों स्किन को एक साथ पुश करूँगी फिंगर से, तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि कौन से स्किन इस वक्त सॉफ्ट और हाइड्रेट हुई हुई है। अभी मैं क्रीम भी लगा लेती हूँ। क्रीम के बारे में बताऊँ कि क्रीम के लिए बहुत कुछ कहा जा रहा है कि ये एकदम से बोटॉक्स कर देगी और एकदम से पता नहीं क्या हो जाएगा, तो कुछ भी नहीं होगा। ये सिर्फ एक मॉइस्चराइज़र है, सिंपल सा, आ, थोड़ा बहुत ग्लो आ जाएगा आपके फेस पे इंस्टेंटली लगाने के बाद, वो भी थोड़ी देर बाद हाइड हो जाएगा। तो मेरे लिए तो ये टोटली वेस्ट ऑफ मनी है, क्योंकि मेरे स्किन तो अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही इतनी ब्राइटनिंग है, इतनी ब्राइटन अप रहती है। इसको लगाने के बाद तो उल्टा मुझे सारे जो है मुझे कह रहे हैं कि तुमने फेस पे क्या लगा लिया है। तो मुझे तो बड़ा दुख हो रहा है सच में, ये मेरे तीन चार हज़ार रुपये मेरे वेस्ट हो गए। अब मैं आपको देखें डेमो दिखा रही हूँ, ये प्लम्पनेस का, जो स्किन प्लम्पी का है क्या, ये देखें आप, ये जो उंगली मेरी है जहाँ पे मैंने यूजर नियासिनामाइड लगाया, कितनी सॉफ्ट और आहिस्ता आहिस्ता अंदर जा रही है। दोनों को मैंने एक साथ किया है, वो वाली कितनी हार्ड लग रही है, दोनों को साथ देखें आप, खुद ही फील हो रहा है कि कौन सी वाली स्किन जो है मेरी ज़्यादा सॉफ्ट और प्लम्पी हो रही है। तो ये डेमो देने का मकसद ये है कि आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाए कि ये जो ग्लेज़ और ये जो क्रीम है मुझे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आए, टोटली वेस्ट ऑफ मनी है। इतना ज़्यादा उसको ग्लेज़ बना दिया कि आपकी स्किन डल, ब्राइटन अप के बजाय गर्मी है और ज़्यादा डल लग रही है, और ऑयली स्किन वाले तो उसको बिल्कुल भी यूज़ ना करें, इतने ज़्यादा ब्रेकआउट्स हो जाएंगे ना कि फिर सर अपना मुंह पकड़ के, सर कह रहे थे अपना मुंह और थोबड़ा पकड़ के आप भागोगे डर्माटोलॉजिस्ट के पास, फिर वहाँ फीस भरोगे। तो भाई मेरी तरफ से तो बिग नो है, पैसे दिए हैं और पैसे दे के पैसे जो है ना मैंने तो क्या बोलूँ आग में डाल दिए। तो मैं कभी भी नहीं मंगाती हूँ, कभी भी नहीं मंगाती हूँ, लेकिन आप लोग समझते नहीं हो, आप लोग समझते हो स्पॉन्सर वीडियोज़ आ रही हैं यार प्रोडक्ट अच्छा होगा तो आप लोग जो हम मुझ जैसे ऑनेस्ट यूट्यूबर्स के पीछे लग जाते हो कि रिव्यू दे, रिव्यू दे, रिव्यू दे, यार हमारे पैसे वेस्ट हो जाते हैं। प्लीज़ जो हम बता दें ना प्रोडक्ट वो यूज़ करो तो इंशाल्लाह रिजल्ट
रिज़ल्ट मिलेंगे। और यहाँ देखें आप क्रीम लगाने ये टोनर और क्रीम लगाने के थोड़ी देर बाद ऐसी हो जाती है स्किन, अल्लाह माफ़ कर, कैसा लग रहा है ना डल एकदम। ये पिक्चर इसीलिए मैंने क्लिक की थी ताकि आप लोगों को मैं दिखा सकूँ प्रूफ प्रूफ के लगाने के ना थोड़ी देर बाद इतनी हैवी और डल हो जाती है स्किन, ये देख सकते हैं आप।